गुजरात चुनाव को देखते हुए Arvind Kejriwal हिंदू कार्ड खेल रहे हैं। दिल्ली सीएम ने नोटों पर मां लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश की फोटो छापने की मांग सीधा प्रधानमंत्री Modi से की है, लेकिन उनकी पार्टी के नेता हिंदू विरोधी बयान देकर आम आदमी पार्टी की पोल खोल रहे हैं। पार्टी के नेता ऐसे बयान देकर ये साबित कर रहे हैं कि गुजरात चुनाव को देखते हुए Kejriwal हिंदुत्व का मुद्दा उठा रहे हैं, लेकिन हकीकत में आप इससे दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं रखते। गुजरात चुनाव के बीच राजेंद्र पाल गौतम ने फिर एक बार विवादित बयान देकर आम आदमी पार्टी की मुसीबत बढ़ा दी है। दरअसल आम आदमी पार्टी के नेता और Kejriwal सरकार में पूर्व मंत्री राजेंद्र पाल गौतम ने विवादित बयान देते हुए कहा कि आने वाले अगले पाँच से छह सालों में एस सी एस टी समुदाय के लोग बौद्ध धर्म अपना लेंगे। उन्होंने एक इंटरव्यू में आगे ये भी कहा कि जो हिंदू समाज अपने बहुसंख्यक होने की बात करता है, वो अपने ही बीच के लोगों की जो लोग मूछ रखते हैं उनकी हत्या करता है, पानी का घड़ा छू लेने पर हत्या करता है, मंदिर में प्रवेश कर देने पर हत्या कर देता है, मूर्ति छू लेने पर हत्या कर देता है और बहन बेटियों के साथ बलात्कार भी करता है और फिर उनकी हत्या करता है। वहीं इतने सब कुछ के बाद जब मुलजिमों को गिरफ्तार करने की बात आती है तो मुलजिमों की जाति के लोग उनके फेवर में महापंचायत करते हैं। इससे जो एक बड़े समाज के अंदर डर का वातावरण पैदा होता है, लोग जब दुखी होते हैं, उनके सम्मान को ठेस पहुंचती है, तो वो सम्मान के लिए रास्ता तलाशते हैं। उन्हें लगता है कि अगर जाति की वजह से उत्पीड़न है तो जाति ही छोड़ दो। आपको बता दें कि ये पहली दफा नहीं है जब राजेंद्र पाल गौतम ने इस तरह से हिंदुओं को लेकर अपनी मनगढ़ंत राय रखी है, बल्कि इससे पहले भी आम आदमी पार्टी के पूर्व मंत्री हिंदू देवी देवताओं का अपमान कर चुके हैं। आम आदमी पार्टी के नेता राजेंद्र पाल गौतम ने हिंदू देवी देवताओं का अपमान करते हुए कहा था कि वो भगवान राम और भगवान कृष्ण की पूजा नहीं करने की शपथ ले रहे हैं। उनका ये शपथ वाला वीडियो वायरल भी हो गया था। इस वीडियो के वायरल होने के बाद BJP नेता मनोज तिवारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि आम आदमी पार्टी हिंदू विरोधी पार्टी है, आपके मंत्री हिंदू धर्म के खिलाफ लोगों को शपथ दिला रहे हैं। पहले BJP का पलटवार सहने के बाद अब दोबारा राजेंद्र पाल गौतम के बयान के बाद गुजरात में आम आदमी पार्टी को नुकसान हो सकता है। राजेंद्र पाल गौतम का ये बयान Kejriwal और उनके नेताओं के चेहरों को बेनकाब कर गया है। ऐसे में देखना ये होगा कि इस तरीके के बयानों के बाद Kejriwal डैमेज कंट्रोल का कौन सा तरीका अपनाते हैं। लेकिन इतना तो तय है कि राजेंद्र पाल गौतम के इस ताज़ा बयान को लेकर भी BJP Kejriwal एंड कंपनी को गुजरात चुनाव में घेरने वाली है। चुनावी मौसम में दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal और आम आदमी पार्टी के नेता नए विवाद में फंसते आ रहे हैं। इस विवाद के चलते आम आदमी पार्टी को काफी नुकसान झेलना पड़ सकता है। दरअसल मनी लॉन्ड्रिंग केस में तिहाड़ जेल की हवा खा रहा महाठग Sukesh Chandrashekhar एक के बाद एक लेटर बम फोड़ रहा है और लगातार Kejriwal की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। आपको बता दें, दिल्ली में होने वाले एमसीडी चुनाव, अब गुजरात हिमाचल विधानसभा चुनाव को लेकर आम आदमी पार्टी पूरे दमखम के साथ अपने विरोधी पार्टियों को कड़ा मुकाबला देने के लिए मैदान में उतरी है।
लेकिन इन्हीं सब के बीच महाठग Sukesh Kejriwal की गले की हड्डी बना हुआ है। आपको बता दें कि Sukesh Chandrashekhar लगातार एक के बाद एक पत्र लिखकर Kejriwal को घेरने में लगा है और इसी बीच महाठग सुकेश ने एक और पत्र लिखा, जो उसके बाद उसके पत्रों ने सियासी पारा चढ़ा दिया है। लेटर में सुकेश ने दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal और दिल्ली सरकार के मंत्री सत्येंद्र जैन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। सुकेश ने इस लेटर में आम आदमी पार्टी पर सवाल उठाते हुए सीएम Kejriwal का इस्तीफा मांगा है। Kejriwal को चैलेंज करते हुए सुकेश ने लिखा है कि अगर मेरी बात गलत निकली तो मैं फांसी के लिए तैयार हूं, लेकिन अगर आरोप सही साबित हुए तो क्या आप भी इस्तीफा दे देंगे? इसके अलावा चिट्ठी में सुकेश ने यह भी लिखा है कि गोवा और पंजाब चुनावों के लिए आम आदमी पार्टी ने मुझसे पैसे मांगे थे और मैंने उन्हें पैसे दिए भी थे। महाठग ने अपने पत्र में आगे लिखा है कि अगर मैं झूठा हूं तो Kejriwal और सत्येंद्र जैन मुझ पर केस वापस लेने के लिए दबाव क्यों बना रहे हैं? सुकेश ने लिखा है कि इस मामले में बहुत से खुलासे होने बाकी हैं, लेकिन अगर ये राज खुल गए तो काफी पर्सनल हो जाएगा। Kejriwal जी के साथ ही कह रहे हैं कि ये सब जानबूझकर किया गया है। ये अब चुनाव के दौरान ही क्यों आरोप लगाए जा रहे हैं? जब मुझे ई डी और सी बी आई ने जवाब तलब किए, मैं तब क्यों नहीं बोला? सुकेश ने कहा कि मैं इसका जवाब दूंगा। मैं आपको बता दूं कि मैं चुप रहा और सब कुछ नजरअंदाज करता रहा, लेकिन जेल के माध्यम से मुझे मिल रही आपकी लगातार धमकियों और दबाव के कारण मुझे मुंह खोलना पड़ा। Kejriwal पर निशाना साधते हुए सुकेश ने कहा कि आपने और सत्येंद्र जैन ने मुझे पंजाब और गोवा चुनाव के दौरान फंडिंग के लिए दबाव डाला, जबकि मैं जेल में बंद हूं, इसीलिए मुझे मजबूरी में कानून का सहारा लेना पड़ा। तो अब अपना पुराने स्टाइल के इस नाटक को बंद करो। ये बहुत स्पष्ट है कि सभी देख सकते हैं कि आप इस मुद्दे को छिपाने और मोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। Kejriwal जी, मनीष जी ने कहा है कि मैं ये सब इसीलिए कर रहा हूं क्योंकि मेरे केस में मेरी मदद की जा रही है। मुझे इसका उत्तर देने में खुशी होगी। दुर्भाग्य से ये बहुत गलत आरोप है। मुझे किसी की मदद से कोई दिलचस्पी नहीं है और सौभाग्य से मैं खुद के लिए बहुत सक्षम हूँ अपने मामलों को संभालने और खुद की बेगुनाही साबित करने के लिए। तो इसीलिए ऐसी बातें बोलकर मामले को डाइवर्ट ना कीजिए। मुझे किसी की कृपा की जरूरत नहीं, आप स्पष्ट जवाब दीजिए। इससे पहले महाठग ने सत्येंद्र जैन पर गंभीर आरोप लगाए थे। सुकेश ने अपनी चिट्ठी में दावा किया था कि उसने आम आदमी पार्टी के नेता सत्येंद्र जैन को दस करोड़ रुपए प्रोटेक्शन मनी के तौर पर दिए थे। कुल मिलाकर देखें तो महाठग के खुलासे से आम आदमी पार्टी बैकफुट पर है। अगर यही स्थिति रही तो Kejriwal साहब के हाथ से गुजरात, हिमाचल के साथ दिल्ली के एम सी डी चुनाव भी निकल जाएंगे। लेकिन एक बात और भी है, Kejriwal साहब जो बोया पेड़ बबूल का तो आम कहां से हुए। अब आपकी भ्रष्टाचार की पोल खुल रही है, तो अब ये देखना दिलचस्प होगा कि अपने द्वारा फैलाए गए इन रायते से Kejriwal साहब कैसे बाहर आते हैं। गुजरात और हिमाचल प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर सभी छोटे बड़े राजनीतिक दल अपनी काबिलियत को साबित करने के लिए लगे हुए हैं, लेकिन इस महारण में आम आदमी पार्टी कहीं से लेकर कहीं तक नहीं दिख रही है और उसका कारण है दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी संयोजक Arvind Kejriwal.
आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी को लगातार झटके पे झटके मिल रहे हैं, फिर चाहे वो चुनाव को लेकर तमाम सर्वे का परिणाम हो या फिर महाठग सुकेश द्वारा लिखे गए पत्रों में Kejriwal के भ्रष्टाचार की पोल खोलना। ये सभी घटनाएं पार्टी के लिए अच्छा संदेश नहीं है, लेकिन इन्हीं सबके बीच आम आदमी पार्टी को एक और बड़ा झटका लगा है। दरअसल मामला कुछ ऐसा है कि गुजरात चुनाव के बीच आम आदमी पार्टी के गुजरात इकाई के नेता इंद्रनील राजगुरु ने आम आदमी पार्टी का साथ छोड़ दिया है। आम आदमी पार्टी द्वारा इसुदान गढ़वी को मुख्यमंत्री पद का चेहरा बनाए जाने के बाद उन्होंने ये ऐलान किया। पूर्व विधायक इंद्रनील राजगुरु ने इसके खिलाफ पार्टी के अंदर विरोध भी जताया था। आम आदमी पार्टी से इस्तीफा देने के बाद इंद्रनील वापस अपनी पुरानी पार्टी Congress में चले गए हैं। आपको बता दें कि सात महीने पहले ही वो Congress से आम आदमी पार्टी में आए थे। इंद्रनील राजगुरु सौराष्ट्र के बड़े नेताओं में शामिल हैं। दो हज़ार बारह में उन्होंने Congress पार्टी के टिकट पर राजकोट पूर्व से विधानसभा चुनाव जीता था। दो हज़ार सत्रह में राजगुरु राजकोट पश्चिम से तत्कालीन मुख्यमंत्री विजय रूपाणी के खिलाफ चुनाव लड़े थे। हालांकि इस चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। इसी साल अप्रैल में राजगुरु Congress छोड़कर आम आदमी पार्टी में शामिल हुए थे, लेकिन एक बार फिर वो Congress में चले गए। इंद्रनील राजगुरु के जाने से आम आदमी पार्टी को काफी नुकसान हो सकता है। आपको बता दें कि सौराष्ट्र में आम आदमी पार्टी के पास इंद्रनील राजगुरु के तौर पर एक मजबूत चेहरा था। दो हज़ार सत्रह में जब राजगुरु ने तत्कालीन मुख्यमंत्री विजय भाई रूपाणी के खिलाफ राजकोट पश्चिम से चुनाव लड़ा था, तब उन्होंने सतहत्तर हजार आठ सौ इकतीस वोट जीते थे। सौराष्ट्र की करीब तीस सीटों पर राजगुरु का असर माना जाता है। आम आदमी पार्टी को सौराष्ट्र और राजकोट में काफी उम्मीदें हैं। ऐसे में राजगुरु का जाना उनके लिए एक झटके की तरह है। Kejriwal साहिब, जरूरी नहीं है कि आपके द्वारा लिखा गया फैसला हर बार सही हो। आपकी पार्टी से कुमार विश्वास जैसे नेताओं ने आपका साथ छोड़ दिया, इसीलिए थोड़ा अपना भूतकाल याद करिए और यही फैसला कीजिए। कहीं ऐसा ना हो कि हरियाणा उपचुनाव की तरह गुजरात विधानसभा चुनाव में भी आपकी जमानत जब्त हो जाए। मोकामा सीट पर भाजपा भगवा नहीं लहरा पाई, मगर भाजपा ने इस बार ऐसी चुनौती पार कर ली जिसके बाद अगली बार उसे चिंता नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि इस बार BJP ने न जीतते हुए भी मोकामा सीट पर इतिहास लिखा है। सत्ताईस साल बाद ऐसा हुआ है जब मोकामा में चुनाव लड़ने उतरी BJP को साठ हजार से ज्यादा वोट मिले। BJP के लिए ये बड़ी उपलब्धि इसीलिए है क्योंकि यहां से एन डी ए उम्मीदवार को आमतौर पर चालीस से पैंतालीस हजार वोट मिला करता था। दरअसल RJD विधायक Anant Singh के घर में ए के सैंतालीस और हैंड ग्रेनेड बरामद हुआ था। अदालत ने Anant Singh को सजा सुनाई, जिसके कारण विधायकी ही चली गई। उपचुनाव में RJD ने Anant Singh की पत्नी नीलम देवी को टिकट दिया। Anant Singh ने जेल में रहने के बावजूद नीलम देवी ने मोकामा सीट पर जीत हासिल की। सबसे बड़ी बात यह है कि जिस मोकामा विधानसभा क्षेत्र पर पिछले तीस साल से बाहुबलियों का ही कब्जा रहा है, वहां भाजपा के लिए एक उम्मीद की किरण दिखाई दी है। दो हज़ार पाँच के फरवरी और नवंबर में हुए विधानसभा चुनाव में Anant Singh ने JDU के टिकट पर जीत हासिल की थी। इसके बाद दो हज़ार दस में भी उन्होंने JDU के टिकट पर ही चुनाव लड़ा और बड़ी जीत हासिल की।
इन तीनों चुनाव में Anant Singh ने तीस हजार से ज्यादा मतों से अपने विरोधी को शिकस्त देने का काम किया था। लेकिन फिर सवाल यही है कि मोकामा से सीट हारने के बाद भी BJP खुश क्यों है? दरअसल पार्टी इस बात से खुश है कि सत्ताईस साल बाद चुनावी मैदान में उतरी, इसके बावजूद उम्मीदवार को साठ हजार से ज्यादा वोट मिले। BJP के वरिष्ठ नेता सुशील कुमार Modi ने इस जीत को लेकर कहा कि मोकामा में RJD की जीत नहीं बल्कि ये Anant Singh की जीत है। सत्ताईस साल बाद मोकामा में BJP ने अपना उम्मीदवार उतारा था। नीतीश लालू के एक साथ आने के बावजूद BJP का ये बेहतर प्रदर्शन है। इस बीच गोपालगंज की सीट बचाने में BJP सफल रही। सुशील कुमार Modi ने यह भी कहा कि नीतीश लालू के एक साथ आने के बाद भी बिहार की जनता BJP के साथ है और उन्होंने Mahagathbandhan को नकार दिया है। वहीं संजय जायसवाल के मुताबिक रिजल्ट बताने के लिए काफी है कि Nitish Kumar का RJD के साथ सरकार बनाने का फैसला जनता को रास नहीं आया। Nitish Kumar के फैसले की वजह से JDU के कार्यकर्ता भी BJP के पक्ष में आ चुके हैं। तो कुल मिलाकर मोकामा को हार कर भी जीत गई है BJP और इसे बिहार में एनडीए एक सकारात्मक हार के तौर पर देख रही है। उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य अध्यात्म से कर्म युद्ध की धरती है। राजनीति के क्षेत्र में कहा जाता है कि दिल्ली जाने का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है। उत्तर प्रदेश ने देश को कई बड़े प्रधानमंत्री और अभी के तत्काल प्रधानमंत्री को भी उत्तर प्रदेश आना पड़ा और इसलिए उत्तर प्रदेश में मैनपुरी लोकसभा सीट पर उपचुनाव का ऐलान हो गया है। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी पितामह मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद यहां उपचुनाव का बिगुल बज चुका है और उपचुनाव को एक महीने भी नहीं बचे हैं। ऐसे में सभी राजनीतिक दल प्रत्याशियों को लेकर मंथन कर रहे हैं। हालांकि इस सीट पर मुकाबला समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच ही माना जा रहा है। ऐसे में सभी की नजर इन्हीं दोनों दलों पर है। इस तरह सपा सैफई में प्रत्याशी को लेकर मंथन कर रही है, वहीं BJP भी समाजवादी पार्टी का तिलिस्म तोड़ने की तैयारी में जुटी है। BJP इस बार अखिलेश यादव को घेरने के लिए जबरदस्त तैयारी कर रही है। वहीं उपचुनाव को लेकर जल्द ही दोनों दल अपने अपने प्रत्याशी के नाम का ऐलान कर सकते हैं। सूत्रों के अनुसार भाजपा मैनपुरी उपचुनाव से मुलायम के दूसरे बेटे प्रतीक की पत्नी अपर्णा यादव को मैदान में उतार सकती है। उन्हें नेताजी मुलायम सिंह यादव की परंपरागत मैनपुरी संसदीय सीट के उपचुनाव में कैंडिडेट बनाया जा सकता है। दरअसल यादव बिरादरी के वोट और मुलायम सिंह यादव परिवार के नाम के चलते भाजपा अपर्णा यादव को उतारने का मन बना रही है। इटावा के पूर्व सांसद रघुराज सिंह शाह के, विधायक ममतेश शाह के, प्रेम सिंह शाह के, राहुल राठौर के अलावा प्रदीप चौहान का भी नाम चर्चा में है। आपको बता दें कि मैनपुरी सीट समाजवादी पार्टी का गढ़ कही जाती है। ऐसे में भाजपा यहां कील ठोकने को तैयार है। BJP के शीर्ष नेतृत्व को जिले से रिपोर्ट भेजी गई है, जिसके आधार पर पार्टी प्रत्याशी की घोषणा करेगी। और ये भी माना जा रहा है कि मैनपुरी उपचुनाव में भाजपा पिछड़ी जाति पर दांव खेल सकती है।
समाजवादी पार्टी में जहां पूर्व सांसद तेज प्रताप यादव के नाम की चर्चा चल रही है, वहीं मैनपुरी सीट पर आज तक BJP अपना खाता नहीं खोल सकी है। पहली बार ऐसा होगा जब समाजवादी पार्टी और यादव परिवार बिना मुलायम सिंह के मैनपुरी लोकसभा का उपचुनाव लड़ेंगे। ऐसे में ये चुनाव बेहद अहम है। सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद मैनपुरी लोकसभा सीट खाली हो गई थी। बीते दिनों चुनाव आयोग ने मैनपुरी लोकसभा सीट पर उपचुनाव की तारीखों की घोषणा की, जिसके मुताबिक पांच सितंबर को उपचुनाव के लिए मतदान होगा और इसके बाद आठ दिसंबर को रिजल्ट आएगा। Bureau report, O M H news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।